Hello guys, welcome back to my channel Diamond Super Study Classes and myself Abhishek Maurya. और आज की वीडियो में आप लोगों के लिए, जैसे कि यूपी बोर्ड के जो स्टूडेंट्स हैं class 12th के, तो उनके लिए मैं यहाँ पर Central Idea लेकर आया हूँ। और आप लोगों को मैं ये बताना चाहूँगा कि आप ये जो तीन Central Idea मैं बताने जा रहा हूँ, आप इनको याद कर लेंगे, एकदम अच्छे से क्लियर कर लेंगे और आपके जो चार नंबर हैं वो बिल्कुल तैयार हो जाएंगे, है ना। तो यहाँ से आप लोग जल्दी से जल्दी ये हमारे जो Central Idea सामने आप लोगों के दिख रहे हैं, लिखे हुए हैं। जैसे कि Central Idea को हम लोग केंद्रीय विचार कहते हैं, तो इसको केंद्रीय विचार आप लोगों को लिखने की जरूरत नहीं है। आप लोग जब अपना आंसर नंबर डालेंगे तो वहाँ पर आप लोग Central Idea डाल देंगे, है ना। और इसके बाद देख लीजिएगा यहाँ पर जब पोएम स्टार्ट करेंगे लिखना, मतलब Central Idea, तो यहाँ पर my mother at sixty six जैसे लिखा हुआ है, इसको आप स्मॉल लेटर में नहीं कैपिटल लेटर में, जो चीज़ें हैं वो कैपिटल लेटर में लिखिएगा और सिंगल इन्वर्टेड कामा में लिखते हुए ब्लैक स्केच ब्लैक पेन से, है ना, ब्लैक पेन से इसको बंद कर दीजिएगा, ठीक है। इसके बाद जो पोएट नेम यहाँ पर लिखा हुआ है कमला दास, तो इसको भी आप ब्लैक से और इन्वर्टेड कामा में, सिंगल इन्वर्टेड कामा में बंद कर दीजिएगा। इसके बाद देख लीजिएगा कुछ चीज़ें यहाँ पर मैंने ब्लैक से इंडिकेट की हैं और इन चीज़ों को एकदम ध्यान रखिएगा, है ना। और इसी के साथ में देख लीजिएगा आप लोगों की सेकंड पोएम आ चुकी है, जो Central Idea है, है ना, वो आ चुका है। और यहाँ से आप लोग इनको देख लेंगे और इसको एकदम अच्छे अच्छे से तैयार कर लेंगे, जैसे कि कीपिंग क्वाइट है और पेब्लो नेरुडा, है ना। और जैसा कि मैं बताना चाहूँगा कि आप लोगों का ये जो Central Idea इतना लॉन्ग लिखा हुआ है, इतना लॉन्ग आप लोग अगर लिख पा रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर नहीं लिख पा रहे हैं तो आप लोग इनमें से थोड़ा सा थोड़ा सा शॉर्ट कर सकते हैं, है ना। फिलहाल के लिए छः सात पाँच छः लाइन से कम क्या लिखेंगे, क्योंकि Central Idea है, इंटर बोर्ड है आप लोगों का, चार नंबर का है, है ना। तो जैसे कि आप लोगों को ये मैं बताना चाहूँगा कि आप लोग इसी प्रकार से Central Idea तैयार कर लीजिए और ये Central Idea आप लोगों के पेपर में रखे ही रखे हैं। कहने का मतलब आप लोगों को लिखना ही लिखना है, तो आप लोग ये चार नंबर अपने मत गवाइएगा, चार नंबर ज़रूर से ज़रूर पाने की कोशिश करिएगा, क्योंकि चार नंबर बहुत बड़ी डिजिट होती है, है ना। और आप लोगों के लिए भी, क्योंकि अगर जो 90 के ऊपर निकलने वाले हैं अगर चार नंबर से रह गए तो वो नीचे आ जाएंगे और जो चार नंबर पा गए तो वो ऊपर चले जाएंगे, ठीक है ना। तो आप लोग इस प्रकार से, जैसे कि यहाँ जेनिफर टाइगर्स का मैंने लिख दिया है और एड्रेनरिच, है ना, ये एक मैंने Central Idea और लिख दिया है। और इस प्रकार से आप लोग Central Idea इतने तीन तैयार कर लेंगे, आप लोगों का काम हो जाएगा। ओके, चलिए चलते हैं, फिर मिलेंगे ऐसे ही किसी नेक्स्ट वीडियो में। ओके, धन्यवाद।